हलो बच्चों मेरा नाम प्रज्जोर सिख है और मैं आप लोगों का टाप 10 क्लासे से बच्चों स्वागत करता हूँ जैसा कि हमने पीछले लेक्चर में आपसे वादा किया था पीछले लेक्चर में हमने आपको इनुफाम किया था कि अगला lecture आपका हैलो एलकेन और हैलो एरीन कहने का मतलब कार्विन का सान भी स्टार्ट हो जाएगा तो आज हम देखेंगे बच्चों हैलो एलकेन तथा हैलो एरीन क्या होता है तो सबसे पहले यदे हम बताएं कि बोर्ड एक्जाम की सापते तो यहां का सबसे महत्तोपूर आर्गेनिक अगर टापिक माल लें तो हैलो एलकेन के प्रकार प्रात्मिक हैलो एलकेन क्या है दुतियक हैलो एलकेन क्या है तृतियक हैलो एलकेन क्या है इसे लिख कर जाएए आने वाला है question तो अब हम बात करेंगे हैलो इलकेन क्या है और हैलो इरिन क्या है तो देखें यदि हम बात करें हैलो इलकेन की हैलो इलकेन की तो हैलो इलकेन क्या है हैलो इलकेन दो सब्दों से बना हुआ है एक क्या आपका हाईलो मतलब हाईलोजन और दूसरा क्या है इलकेन जब हाईलोजन और आपका इलकेन जुड़े तो कहने का क्या मतलब इलकेन के हाईलोजन वित्वन आपके क्या कहलाते हैं हाईलो इलकेन कहलाते हैं तो कहने का क्या मतलब निकला कि जैसे यहाँ पर समझ लीजिए फिर आपके हम डिप्निशन बताएं जैसे कि मैं आपका ले लिए एक हाइड्रोकार्बन इलकेन इसको वच्चों क्या कहते हैं आपका मेथेन कहते हैं और इसके हाइड्रोकार्बन रिप्लेस किया किसी हैलोजन से तो क्या बना तो आपका क्या बना अच्चों CS3 और एक्स बना तो ये क्या है आपका हैलोलकेन है ये क्या आपका इलकेन है तो क्या ये मेथेन है और ये क्या आपका मेथिल हैलाइड है क्या आपका मेथिल हैलाइड है क्या मतला बच्चों ये आपका क्या इलकेन है ये क्या आपका इलकेन यहां पर हमने नाम लिख दिय इसका और कुछ नहीं यह आपका क्या है है लो एलकेन है है अब हम डिस्कसन करेंगे आपका कि इसका फार्मूला क्या हो सकता है हाँ बच्चों यहाँ पर ध्यान दिजिए आपसे एक्जाम में हैलो एलकेन का जनरल फार्मूला पोसकता है क्या होता है या तो आपका जो एक्जामिन प्रेडिकल टाइम में आता है वो आपसे पोश लेगा हैलो इलकेन क्या है या हैलो इलकेन का जनरल फार्मूला क्या है तो आपको पता है आपको प्रेटिकल्स में अच्छे माख चाहिए तो आपको ये सब चीजे भी आनी चाहिए तो आएए हम जाने जैसे की इलकेन की बात करें यदि हम इलकेन की बात करें इलकेन के general formula क्या होता है CNES2N plus 2 होता है जहाँ पर यह जो 2 लगा हुआ है यह होता है बच्चो hydrogen परमाड़ों की संख्या यह क्या होता आपके hydrogen परमाड़ों की संख्या अगर हमने यहाँ पर एक hydrogen निकाला अगर आप ही बताइए बच्चो अगर यहाँ समें एक hydrogen निकालेंगे तो formula क्या होता है CNES2N plus 1 बचेगा की नहीं तो यह लिखिया बच्चो CNES2N plus 1 और किसे बच्चो हमने उसे replace कि है हालोचन से न तो हम क्या लगाएगी X लगाएगी बच्चो तो यह क्या रिकला है इसका general formula लिकला इलकेन का general formula क्या होता है CNES2N plus 2 हालोचन का general formula क्या होता है CNES2N plus 1 into X होता है तो अब बात करें हालोचन क्या है तो यह बने कैसे है इलकेन के जब हमने इलकेन के मेधेन के एक hydrogen को किसी हालोचन दोना replace किया अब इस्थावित लिया तो CS3X बना मतलब यह क्या है इलकेन के वितपन है इलकेन से बनी तो वितपन है आपके तो कहने का क्या मतलब यह आदे हम बात करें इसके definition की हम लिखेंगे कैसे definition तो हम क्या लिख सकते है बच्चों देखें यह जपगुआ trick है अगर जबगवा ट्रिक पढ़ लिए तो एक्जाम में एक नंबर पक्का तो देखे बच्चों ये आपका क्या है इलकेन के आपकी क्या है है तो आपको यहाँ पर बता रहे हैं इलकेन के इलकेन के यहां से लिख रहे है बच्चों कि वहाँ पर और भी वर्ड लिखे हुए इलकेन के हैलो जन व्यूत्पन हैलो जन व्यूत्पन हैलो इलकेन कहलाते है बच्चों क्या कहलाते है आपका हैलो इलकेन कहलाते है है येलो इनके इनका लाते हैं और बच्चों आपको पता है समान्य सुत्र क्या होगा cn e h to n फ्लस 1 होगा तो हम लिख सकते हैं इनका समान्य सुत्र क्या होता बच्चों अभी हमने देखा कि cn e h to n फ्लस x होगा cn e h to n फ्लस 1 होगा यक्स होगा ये रहा आपके हैलो इलकें क्या होते हैं अब हम बात करेंगे हैलो इलकें का वर्गी करण कैसे किया गया है आओ हम उसके सीखें और बच्चों इससे पहले हम एक खेडिंग और देख रहे हैं वो है है हैलो इरीन क्या है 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 यह देखिए बिंजीन डिंग को अपको पता है कि क्या अपकी बेंजीन रिंग है यह इस प्रकार से विच्चो होते हैं यह क्या बेंजीन है अच्छा यह बताई इसमें कितने कार्बन एक दो तीन चार पांच और छे तो एक कार्बन दो कार्बन तीन कार्बन चार कार्बन पांच कार्बन उच्छा कार्बन और उच्छा कार्बन ने बाद तो C6 होया की नहीं हाँ तो आपको यहां पर दिखा दे रहे हैं यह आपका यहां पर घुमाओ है यहां पर मोड़ है बच्चो वहांपर क्या मिलेगा हाय आपका यह पर दिखा सकते कोई दिक्कथ नहीं आपका यह जो इस्ट्रक्चर है यह क्या कब बेंजीन रिंग है और बेंजीन रिंग यदि हम फार्मुला की बात करें तो क्या होता बच्चों C6CH 6 होता है अब बहुत ज़्यादा इसके हम डीप में नहीं जाते बच्चों क्योंकि हमारा यह क्रेस कोर्स है इसलिए हम आओ इसके बारे में जान ले कि हाईलो एरीन क्या होता है तो हाईलो एरीन तो हाईलो एरीन यदि यहीं आपका जो बेंजीन है बेंजीन के हाईटोजन एटम को हम किसी हाईलोजन दोया रिप्लेस करें किसी हाईलोजन दोया रिप्लेस करें तो आपका क्या मिलेगा उच्छो बेंजी रिंग मिलेगी और बेंजी रिंग से क्या लगी होगी एक हैलोजन लगा होगा जिसे हम क्या कहें बच्छो प्यार से हैलो एरीन कहेंगे ये है बच्छो जबकुआ ट्रिक एक बार पढ़िए हजार बार याद रखें अगर आपको पढ़ने तो आईए आप टाप 10 प्लासेज जॉइन कीजिए जब जस्त आर्गैनिक आपकी देखिए बच्चो यह आपको क्या रहा है लो एरीन रहा तो इसे हमने कैसे बनाए बेंजीन के हाइटोजन एटर गोचो किसे रिप्लेस किया है लोजन से तो क्या बना आपको है लो प्रेटुर्ट भी आपको याद रखना पड़ेगा तो आज़ेए आप ये आपका रहा हैलो एरीन ये रहा आपका बेंजीन तो हम लिख सकते हैं अगर डिफिनीशन की बात करें डिफिनीशन तो बेंजीन के हैलोजन विद्पन क्या बच्चो बेंजीन के हैलोजन विद्पन है है लो जन विद्पन है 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 लो एरीन कहलाते हैं अब बात करेंगे इसके वरगी करणकी और जहां से हम बता दें लिख कर देते हैं अब इसे थोड़ा गौर से देखिएगा अब हम बात करें हैलो एरीन और हैलो एलकेन का वरगी करणके बारे में तो बच्चों हम एक चार्ट बनवाते हैं आपको चार्ट पर ध्यान दीजिएगा बहुत सारा क्लासिफिकेशन जो आपके बुक में दिया है जो आपके सिरीज में दिवी हुए है चाहे कि विद्या हो चाहे आपके आउतार हो चाहे जिसमें भी बच्चो दिया हुआ है लेकिन हम एक पाइच आपको एक चार्ट बनाओते हैं बच्चों वही चार्ट अपने दिमाग पर रखिएगा उसी चार्ट को आप देखेगा आपको यह परसंट डाउट नहीं आएगा आओ हम देखते ह हेलो इलकेन का वर्गी करण क्या देखें बच्चों हेलो इलकेन का वर्गी करण तो हेलो इलकेन का वर्गी कर रहे हैं तो हम हेलो इलकेन का वर्गी कर दो अधार पर करते हैं बच्चों एक है हेलो जन परमाडों की संख्या के अधार पर और एक कार्बन परमाडों उपस्ति स की अधार पर तो वर्गी करट दो आधार वच्चों करते हैं एक क्या है आपका है लुझन पर्माड़ोंकी संख्या की अधार पर क्या वच्छों है लूझन और एक हम देखेंगे आपका संकरण के आधार पर अब हैलोजन परमाणों की संक्यां के आधार बच्छों का है कितने प्रकार के हैलोजन हो सकते हैं तो बच्चों याद रखिएगा आपकी NCRT के अनुसाथ तीन प्रकार के एक Mono, एक Die और एक Try जिसको हम कहेंगे दो से आगे चलेंगे हम कहते हैं पाली भी तो Mono, Die और पाली तो घरे का क्या मतलब निकला इसके अमसार आपके Hello, Elkin, तीन प्रकार के ओच्चों कौन-कौन एक क्या आता है Mono, Hello, Elkin, Mono, Hello, Elkin एक क्या आता अच्चों आपका Mono, Hello, Elkin होता है और एक क्या होता आपका Hello, Di, Di, Hello, Elkin और बच्चों जब आपके Hello, जब प्रमाड़ों की संख्या तीन या तीन से ज़्यादा उसे हम क्या करते अच्चों पाली कहते हैं तो आपके अंसियाटे में पाली दी हुई है तो आप पाली जानेए पाली, Hello, Elkin तो हमने देखा Mono, Hello, Elkin, Di, Hello, Elkin और पाली, Hello, Elkin बच्चों आपने जबकुआ ट्रिक पड़ी होगी, एक जानते होंगे कि Mono मतलब क्या होता है, एक होता है, Di मतलब क्या होता है, दो होता है और पाली मतलब तीन या तीन से ज़्यादा होता है तो Mono, Hello, Mono, Hello, मतलब हलोजन परमाणों संख्या एक, तो Mono, Hello, Elkin Di, Hello, मतलब हलोजन परमाणों संख्या दो, तो Di, Hello, Elkin पाली मतलब हलोजन परमाणों संख्या तीन या तीन से ज़्यादा, तो पाली, Hello, Elkin तो कहेंगे अच्चों, यदि आपके हैलोजर परमोग संख्या क्या हो एक हो तो मोनो हैलोलकेन यदि बच्चो आपके हैलोजर परमोग संख्या कितनी हो दो हो तो डाई हैलोलकेन यदि बच्चो आपके हैलोजर परमोग की संख्या कितनी हो तीन या तीन से ज़्यादा हो तीन या एजामपल की बात करें बच्चों तो आप क्या सकते हैं CS3X तो क्या है Monohalocane और देखे हैलोजन प्रोवर्शन के दो बच्चों जैसे हमने लिख दिया आपका CS2X और आपका CS2X तो क्या है डाई हैलोलके और जैसे हम बात करें पाली की तो पाली में क्या सक्चों तीन या तीन से ज्यादा हो सकता है तो जैसे हमने लिखा CS2X और आपका CS2X और एक इजामपल और बच्चों जैसे हमने लिखा CS2X CS 12X तो याप बच्चों आपके क्या है पाली हैलोलके है तो जब हैलोजं पर माडल की संक्षा एक तो देखिए जब दो तो डाई हैलोलके जब तीन या तीन से ज्यादा तो पाली हैलोलके होगा और यदि आपको पढ़ने तो जपकुआ ट्रिक तो जरूर करी ज़ाइन अप टाप टेल क्लासिज आज यह चो यह चीज रहा आपका मोनो, डाई और पाली क्या होता है तो अब हम आते हैं आपके संक्रण के अधार पर हैलो इलकेन के प्रखाव तो इसको यदि डिफ्रीसन लिखना है बच्चो कोई रिक्कत नहीं वह हैलो इलकेन जिसमें हैलो जर्ण प्रमारुक की संख्या एक हो उससे कहेंगे मोनो हैलो इलकेन वह हैलो इलकेन जिसमें हैलो जर्ण प्रमारुक संख्या दो हुस्षिम क्या कहेंगे dy-hailo ilkin और वह ilkin जिसमें halogen प्रमार्बक संकतिन यह तिन से ज्यादा ऌईums इन क्या कहेंगे पाली-halo ilkin कहेंगे तो बात करें अब दुसरा संक्रण के आधार prefer तो संक्रण के आधार बच्छों दो प्रकार से divination हुआ है इसका वरगी करड़ हुआ है, एक है आपका यदि carbon परमाड से यदि halogen परमाड से जुड़ा हुआ carbon SP3 hybridized हो SP3 संकरित हो और यदि आपका halogen परमाड से जुड़ा हुआ carbon परमाड SP2 संकरित हो तो इस आढ़ार आपके दो प्रकार की होते हैं तो करें क्या मतलब यदि हैलो जब पर्माड से जुड़ा हुआ आपका ये कार्बन पर्माड यस्पी 3 संकरित हो यस्पी 3 संकरित हो तब इसका वर्गी करण कैसे करेंगे और जब यही हैलो आपका कार्बन पर्माड यस्पी 2 संकरित होगा तो इसका हम वर्गी करण कैसे करे तो यह चीज आओ हम सीखें यह पहलू बहुत ही सरल है यह पहलू बहुत ही सरल है इससे भी सरल है बच्चो देखिए कि एक भी बार में देखिए यह पहलू बहुत है तो यहां पर अच्चो हम तीन प्रकार से इससे डिवाइड करेंगे एक होता आपका एलिक एलिक क्या दा अच्चो आपका एक एलिक और एक होता आपका एलिक होता आपका एलिक हराईड और यह एलिक हिलाइड भी लिख सता है जो कोई दिक करते हैं एलिक ही लिखे लेकिन आप Chemへ हराईड प्रक्रक्र में घ्लाइड लिखे लोई के लिखे बिन जायलिक बिन जायलिक हैलाई तो बच्चो एलेलिक क्या है एलेलिक क्या है एलेलिक आज से आप ध्यान रखेगा यदि आपका कार्बन परमाड़ कार्बन कार्बन दिभंद कार्बन परमाड़ से जुड़ा है तो से हम कहते हैं एलेलिक कार्बन देखिए जैसे यही कार्बन पर मार्ड आपके कार्बन कार्बन द्विबंद कार्बन पर मार्ड से जुड़ा हुआ है किसे अच्छो कार्बन कार्बन द्विबंद कार्बन पर मार्ड से जुड़ा हुआ इस कार्बन क्या कहते है बच्छो आपका यही कार्बन कहते है क्या कहते है आपका एलिलीक carbon कहते है ऐलिलीक carbon कहेंगे और एलेलीक carbon से जब जुड़ गये आपका क्या hydrogen तो बच्चों आपको पता ही क्या होगा आपका इलिलिक हैलाइड होगा क्या है इलिलिक हैड है हैलाइड जब आपके इलिलिक कार्बन परमाड से हैलोजन परमाड जुड़ा हो तो से हम क्या कहेंगे इलिलिक हैलाइड कहेंगे अब बात करते हैं इस पर संक्रड क्या है कोई पूर सकता रचो इस पर संक्रण क्या है तो देखिए हमने हाइट्रोजन यहाँ पर नहीं दिखा है हाइट्रोजन आपको दिखा रहे हैं तो आपका यहाँ पर हाइट्रोजन दो है तो हमने क्या लिखा है CS2 CS CS2 आप बच्चों देखिए अगर इसके श्रॉक्चर अम डाकर इतने पोर्षन की तो यहाँ पर ध्याद दिजिएगा कि इसका श्रॉक्चर कैसा हम बनाएंगे सी है एक हार्जन यह लगा दिया एक हार्जन यहाँ पर वे बंद यहाँ पर यही इतना पोर्शन चो ध्यान दीजिए इतना पोर्शन आपका क्या है यही है कि नहीं आप सिग्मा बंद कीजिए वच्चो एक सिग्मा दो सिग्मा तीन सिग्मा और चार सिग्मा कितने है वच् और यह थी तो तीन होगा थैर येस्पी टू और न७ी ऊड़ोा तो मियाक वजो़ों यह ठी को जोगा और बचचे इसकी आप्रती कैसे होगी तो इसके भारेंबे जब आपका लांग कोर्स चलेगा जब आप पूरा कोर्स पढ़ेंगे तो इसके बारे बच्चों आपको हम बताएंगे क्योंकि ताइम बहुत काम रहता है तो यह चीज रहा आपका इललिक हैलाइड तो इस पर क्या सब्सक्राइब निकला और बजाए अगला क्या इलकिल है अब इलकिल क्या है जब कभी भी जब कभी भी आपके इलकिल गते है कों? जूसा कि भी आप दनाद है आंगे अगर पूरा नहए तो एक लगाएंगे एक बंद नहीन पूरा है अगर आपको जोड़ना आता है तो यह देखिए यह मेधिल बच्चो कठी नहीं एक दम सरल है यह तो जप्पुआ भी करेगा CS4 से निकला जब एक हाइट्रोजन तो अभी तो अपका मेधिन था अभी जब एक निकल गया तो मेध और आपका बंद क्या है एक बंद खाली है तो इल लगाईये बच्चो तो मेध में हमने इल लगा तो क्या निकला आपका मेधिल निकला तो हम बात करें इल्किल इल्किल क्या है बच्चो कार्बन पर्माडू की संख्या के नाम को हम इल्क कहते हैं कार्बन पर्माडू की संख्या को नाम को क्या कहते हैं इल्क कहते हैं जैसे में I得 paint इस सबकों बच्चो कहेंगे आपका IKILL अब आपका IKILL आया तो कहने का मतलब अगर आपके अगर आपके किस IKILL से अगर आपके IKILL समूं से क्या जुड़ा हो do क्या कहेंगे और Si Obamます IKILL In-yn Nature कहेंगे यह इसकी example की बात करें तो आपके क्या हो सकता अच्छों CS3X देखिए ये मेथिल है और मेथिल से जड़ा हुआ है हैलोजन तो क्या होगा मेथिल हैलाइड होगा मेथिल हैलाइड होगा अगर आपने क्लोरीन लगाया तो मेथिल क्लोराइड प्रोमेल लगाया तो मिथिल प्रोमाइड फ्लोरील लगाया तो मिथिल फ्लोराइड होगा बच्चो तो यह आपका CS3 यक्स क्या रहा है इलकिल हैलाइड रहा और इलकिल हैलाइड के दे मरुगी करण करें तो यह आपके तीन प्रकार के बच्चो अगर आप इसे पढ़कर जाएंगे जपकुआ ट्रिक से तो आपको याद रहेगा इसलिए आप वीडियो के लाज तक बने रहेगे तो देखें बच्चों तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आपका यही हैलोजन परमाड वन डिगरी कार्बन परमाड से जुड़ा हो जैसे हमने लिखा आपका R CS2 GX अचा चो यह देखें यह जो कार्बन परमाड हुआ है यह कौन से डिगरी है इसकी वन डिगरी एक ही कार्बन जुड़ा हुआ नहीं जैसे यह यहाँ पर यह क्या होगा एक एलकिल गूप होगा आपका यह क्या बच्चों आपका एक एलकिल कहेंगे वन डिगरी कार्बन कहेंगे अगर बच्चों आपका हैलोजन परमाड वन डिगरी कार्बन परमाड से जुड़ा हुआ तो इसे हम क्या कहेंगे प्राथमिक एलकिल हैलाइड कहेंगे अगर यही आपका हैलोजन परमाड देखें यहाँ पर यह भी एलकिल मतलब क्य अगर कोई हमने R लगाया है तो उसके पास बच्छो कार्बन होगा अगर यहाँ पर कार्बन है एक कार्बन से यह जुड़ा हो यहाँ पर और यह कार्बन से यहाँ पर जुड़ा हो तो दो कार्बन से जुड़ा है न बच्छो तो इसे हम क्या कहेंगे 2 degree कहेंग बच्चो क्या कहेंगे 2 degree carbon कहेंगे और यदि आपका 2 degree carbon से बच्चो क्या जुड़ा हो हैलोजन जुड़ा हो तुस्से हम क्या कहेंगे दुतियक इलकिल हैलाइड कहेंगे और यदि यही और बच्चो यदि यही आपका हैलोजन परमाड 3 degree carbon पर मार्ण से जुड़ जाए कितने से बच्चों 3 degrees देखे 1R मतलब carbon रख रहा है बच्चो 1 से जुड़ा 2 से जुड़ा 3 से जुड़ा 3 degree carbon है की नहीं 3 से जुड़ा वह तो बच्चों मिसे हम क्या कहेंगे 3 degree carbon कहेंगे की नहीं हाँ 3 degree कहेंगे और 3 degree कहेंगे और जब 3 degree से आपका हैलोजन जुड़े तो उसे हम क्या कहेंगे 3 degree मतलब 3-1 एलकील हैलाइड कहेंगे तो प्रात्मिक एलकील हैलाइड क्या है जब हैलोजन पर मार्ण प्रात्मिक कार्बन पर मार्ण से जुड़ा हो और जब हैलोजन परमार्ड दृतियक कार्बन परमार्ड से जुड़ा तो दृतियक हैलकिल हैलाइड और ये दि हैलोजन परमार्ड तृतियक कार्बन परमार्ड से जुड़ा हो बच्चो तो उसे हम क्या कें तृतियक हैलकिल हैलाइड कहेंगे और ये बहुत ज़्यादा important है बच्चो इसको हम थोड़ा सा को और लिखा भी देते हैं और इसके बिशेय में हम लिख लेते हैं थोड़ा सा अभी आगे जो बचा हो अच्चो इसे हम पढ़ेंगे उसका आप टिंस्तन मत लिजे उसे हम पढ़ेंगे क्योंकि बिना पढ़े उधार नहीं बिना पढ़े बच्चो अब उधार नहीं होगा और एक तो देख रहे हैं आपका बोर्ड एक्जाम भी होने वाला है अभी तो लोग बता रहे थे कि कोरोणा के कालर, बोर्ड इक्जाम आपका होगा नहीं? आप देखें, आपके सुप्रियम कोट में भी कहका दिया, कि बोर्ड इक्जाम बच्चों का जरूर लीजिए. अब तो पढ़े बिना उधार नहीं. आप देखिए हम बात करें थे बच्चों आपका इल्किल हैलाइड के प्रकार तो बच्चों हम सब चीजे देख चुके हैं तो टाइम नहीं गौत है डालेट लिए मताते हैं एक होता प्रात्मिक क्या था आपका प्रात्मिक इल्किल हैलाइड तो प्रात्मिक इल्किल हैलाइड क्या है तो जब हैलोजन प्रात्मिक कार्बन प्रमार से जुड़ा हो वन डिगरी कार्बन प्रमार से जुड़ा हो तो उसे क्या कहेंगे प्रात्मिक इल्किल हैलाइड कहेंगे लिख सकते हैं जब कार्बन परमाड़। उसे प्रात्मिक तो उसे क्या अच्छो प्रात्मिक एलकिल हैलाइड कहते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं प्रात्मिक एलकिल हैलाइड कहते हैं इंगे बात करें समाने सुत्र की समान्य सुत्र की तो समान्य सुत्र क्या होगा समान्य सुत्र क्या होगा बच्चो तो हमी आपने दिखाया था कि R से जुड़ा था CS2 से जुड़ा था X तो यही क्या इसका बच्चो समान्य सुत्र है यही क्या आपका समान्य सुत्र है तो प्रात्मिक एल्गिल हलाइट क्या होते हैं तो हम कहाएंगे जब कार्बन परमाड ज़ूरा हो तो उसे प्रात्मिक एलकिल ह्लाइट कहेंगे आग बात करें आपकी ऐद एक्जाम्पल की एक्जाम्पल क्या हो है यह सब लगा CS3 CS2X तो बच्चो देखिए यहां पेज़र आप हम लगाते है वह फ्लोरी तो यहां पर देखिए बच्चो यह आपका थालोजन परमाट किसे दुड़ाए वन डिगरी कारवन परमाट दुड़ा हो है तो सिम क्या दुड़ीयक alkyl halide यह आपका सकते हैं टू workflow इसे हम टूबरी इल情況 कहते हैं तो जब कारवन परमाड दूड़ीयक रवन परमाड से जुड़ा होता है तो उसे तो उसे दुड़ीयक alkyl halide कहते हैं बच्चो तो उसे हम क्या कहते हैं तो उसे तो उसे दुतियक इलक्ल हैलाइड कहते हैं क्या इतनी बात आई है सान वच्चो दुतियक इलक्ल हैलाइड और कंफुज मत ही होई है अगर टुडीक्री इलक्ल हैलाइड पोछ दे तो क्योंकि दोनों मीनिंग तो एक ही है न वच्चो दोनों में निक एक ही है जप्पुआ ट्रिक लागू है आपकी टू डिग्री इलकील हैलाइट तो यदि हम बात करें समान सुत्री बच्चों तो जैसे कि हमने आपका लिखा यह आपका CH और यहां से जुड़ा हुआ आपका हैलोजन और यहां से जुड़ दिया हमने एक अलकील ग्रूप यहां से जुड़ दिया तो यह किस्ते जुड़ा हुआ है एक कारवन से यहां एक कारवन से यहां तो यह टू डिग्री यह से हम क्या कहें 2 degree alkyl hyalide कहेंगे तो इसका सम्माने सुद्र बच्चों ये होता है दिर 60 में रिखना चाहें 60 में क्या लिखेंगे R2 C H X ये तो बड़ी सरल है C2 C H सौरी R2 C H और आपका X और हम इसकी example की बात परें तो example क्या हो अच्चों जैसे C S 3 C H और X है बच्चों ये क्या है बच्चों ये आपने chlorine लगा दिये नहीं तो आप भी कहेंगे कि देखिए master side वो ही लगा कर चलते पिर रहे X X X X तो नहीं बच्चों हमने लगा दिये X से बजाए chlorine C L तो ये क्या है बच्चों तीक एलकिल हलाइड है बच्चों अब हम baixo करेंगे दिरितीक एलकिल हलाइड ये ओच्चों इसका समान्य सूत्र है इसे यादक किएगा ये की आपका need अब टितीयक एलकिल हलाइड क्या होता है बच्चों तर्षियरी एलकिल हैलाइड तो तर्षियरी एलकिल हैलाइड तर्षियरी एलकिल हैलाइड तो तर्षियरी एलकिल हैलाइड क्या होगा जब हैलोजन पर माढ़ू जब हैलोजन पर माढ़ू तृतियक कार्बन पर्माल से जुड़े हो तो उसे तृतियक तो उसे तृतियक एलकिल हैलाइड तो उसे तृतियक एलकिल हैलाइड कहते हैं क्या इतनी बाते आई समझ में इतनी बाते आई बच्चों समझ में कि जब हैलोजन पर्माल तृतियक कार्बन पर्माल से तृतियक मतलब 3 डिगरी कार्बन पर्माल से जुड़े हो तो उसे हम क्या कहते हैं तृति समान्य सुत्र की बच्चों समान्य सुत्र की देखिए हमने कार्बन लिया लगा दिया ती इलकिल ग्रूप और देखिए बच्चों यह यह क्या है त्रितियक हैं यह क्या है कार्बन फ्री डिगरी कार्बन होच्चों और फ्री डिगरी कार्बन हम क्या कहते हैं त्रितियक कार तो क्या दिर्टियक लकील हेलाइट कहेंगे तो उसका समानव सुत्र क्या निकला या तो इसे बनाए बैच्चो या तो इसे बनाए आर टे कंट्री सी और एक्स ॉ तो यह दिम बात करें एक्जामपल की तो एक्जामपल क्या शक्ता आपका CH3 ये बच्चो दिखिए ये क्या है आपका इसका example है अब इसका नाम क्या है बच्चो अगर आपको इसका नाम लिखना है तो थोड़े दर और टिके हम इसके नाम के बारे में डिस्कसन करेंगे तो ये रात तिर्तिय केल की है राड बच्चो अब हम बात कर रहेते हैं आपके बच्चे हुए और classification की बच्चे हुए और classification की तो यहां बच्चो लिखा बेंजाइलिक तो बच्चो बेंजाइलिक क्या है बेंजीन से अगर कार्बन पर मार जुड़ा है ना बच्चो से हम क्या कहेंगे benzylic carbon कहेंगे दिखिए यह रहां का benzyn और benzyn से जोड़ दिया भाई साहम ने आपका carbon तो यह से मैं क्या कहें benzylic carbon कहेंगे और यदि benzylic carbon से बच्चो हमने जोड़ दिया hyalide तो यह क्या है बच्चो आपका benzylic hyalide है तो यह बात आपको इतनी समझ में आई हुए है तो यहाँ पर आप कोई भी हैलोजन के अंतरगत कोई भी ले सकते हैं फ्लोरेन, फ्लोरीन, ब्रोमिन और आयोडी तो यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको यदि हम बात करें fineλαid sp2 संक्रिट के अधहार पर मतलब काने का निकला यदि आपका carbon parmode जो हैलोजन 파mode से जुड़ा हुआ है काने का मतलब यदि आपका halogen parmode से जुड़ा हुआ carbon sp2 hybridized हो, sp2 संक्रिथ हो तो उसके अधहार पर hyal ocurra rampage के प्राकार करते हैं तो इसके आधार बच्चों दो प्रकार के अगर इस संक्रण का अधार पर देखें दो प्रकार के एक होता है आपको वाइनिलिक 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 हैलाइट और बच्चों आपका एरिल हैलाइट आ गया ने अगला क्या होता बच्चों एरिल हैलाइट एरिल हैलाइट वाइनिलिक हैलाइट क्या है अगर आपका हैलोजन परमाड वाइनिलिक कार्बन से जुड़ा वाइनिलिक का क्या मतलब है तो वाइनिलिक का मतलब है CS2 डबल बंद CS2 समने जोड़ दिया आपका हैलोजन तो आपका क्या लाग है क्या वाइनिलिक कार्बन अगर हैलोजन परमन वाइनिलिक कार्बन से जुड़ा है तुसे हम क्या कहेंगे वाइनिलिक हैलाइट कहेंगे आईए एक और सिखा दे आपको क्या ये सिगमा बंद होगा बच्चो एक पाई होगा अबी तक आप जानते हैं तो ठीक, नहीं जानते हो तो सीखिए अगर आपका एकल बंद होगा बच्छो तूस्से हम कहेंगे सिगमा अगर डबल बंद होगा इसमें होता बच्छो 1Pi और 1 een होता है सिगमा 1 Psychma 1 y अगर बच्छो आपका तिरिबल बंद होगा तो दो पाई होते है बच्चों इसमें, दो पाई और एक सिगमा होता है दो पाई और एक क्या तो बच्चों सिगमा होता है इसे बच्चों पियाद रखिएगा तो देखिए, यहाँ पर एक सिगमा, दो सिगमा, एक हाइडोजन से लगा हुआ, तीन सिगमा और 3 सिगमा है बच्चो तो इसे हम क्या कहेंगे कौन सा संक्रड है बच्चो आपका यहाँ पर SP2 है अगर SP2 से जुड़ा आपका हैलोजन तो क्या है बच्चो आपका यहाँ पर और एरील हैलाइड रुकिए थोड़ा ध्यान दीजिए एरील हैलाइड चुटकियों का खेले देखिए अगर यही रहा बेंजीन रिंग और बेंजीन रिंग से डारेक्ट आपने क्या रोड़ रहा है हाईलो जन बच्चो तो आपका क्या है एरील है जिससे हम आयू पाइक मे क्या कहते है बच्चो हैलो एरीन कहते है हुआ न चुटकियों का खेला को अच्चो अब देखे अब हम बढ़ते हैं आपका आगे अब इसका नामकरण करना सीखेंगे बच्चो नामकरण करना भी आपको गजब का है आप चुटकिया बजाए नामकरण सीखें जाए इच्छी टाइम में करते हैं आपका प्रेस को समांत तो अब हम बात करेंगे आई-पी-ए-सी नामक्लेचर और साधर्ड मेथर्ड मतब साधर्ड विधी में हम एलकी लहलाइट का बच्चों नामकर कैसे करेंगे आओ सिखें तो नाओ वी आर कमी ओर टापिक विच इस दे ना तो फर्सली हम करेंगे बच्चों यहाँ पर नामकर जिससे हम क्या करते प्यार से बच्चों यन-o-e-m-e-n-c-l-a-t-u-r-e नामन क्लेचर इट इस टू मच इजी यू कैन नाट फिल इक फर्सली यू है तू से यह कितना सरले बच्चों आप इसे फिल भी नहीं कर सकते है लेकिन है नहीं जब आप पढ़ेंगे टाप टिन क्लास से तभी तो आएगा मजा कमिस्ती का नहीं तो हुआ है सबके साथ अच्छे अच्छों का सजा तो आजएगे बच्चों अब देखेंगे आपकी हम साधारण पध्धती साधारण पध्धती और एक तब देखेंगे बच्चों आपका आईउप्सी पध्धती आईउप्सी पध्धती अब साधारण पध्धत आयउप्सी में कैसे नाम करेंगे तो किवल आप रुखिए 2 मिनट आप नाम कर सीख के जाए बच्छों दो मिनट रुकिए देखिए आपका क्या लिख्या हमें साधार पद्धती कामन मेथड कामन मेथड में अगर हम नाम करेंगे बच्चों तो सबसे पहले हम करेंगे आपका एलकिल ग्रूप का नाम तो ठीक है बच्चों हम बात करें थे आपका साधार पद्धत की तो कामन मेथड हैं बच्चों हम क्या करते हैं सबसे पहले हम लिखते हैं आपके एलकिल ग्रूप का नाम then we have to say how to write your कामन मेथड तो सबसे पहले हम आपका लिखेंगे क्या एलकिल ग्रूप का नाम एलकिल ग्रूप का नाम लिखेंगे बच्चों तो एलकिल ग्रूप का नाम लिखेंगे तो आपको जप्कुआ ट्रिक अभी बताए तो जप्कुआ ट्रिक अगर आप सीखेंगे तो जायस क्या है आप आसानिस लिख लेंगे इलकिल समू का नाम लिखे बच्चों और इसके बाद लगाईए आप इसका हैलाइड का नाम बस खतम इतनी सी बातें हैं और इतनी सी बातें आप चुटकियों में सीखे नहीं जैसा हमने वदा किया वैसा सिखाया आ जाईए एलाकिल समु का क्या ना जैसे हमने लिखा बच्चों CS3X CS3C-L लिख दिया बच्चों तो इसका क्या ना मूरल है देखिए इलाकिल समु क्या बच्चों देखिए मेथिल है कीन Efendimiz और मेथिल से लगा क्लॉरीन तो लाश्ट में दी आता है आपका क्लोरीन, तो क्या लिखते हैं, आपका क्लोराइड, तो आपका क्या रहा मेथिल क्लोराइड, तो क्या लिखा बच्चों हमने, मेथिल क्लोराइड, तो लगी कटिन का मिस्ट्री, गजब की है, आप थोड़ा दिल तो लगाईए, मज़ा आ अगर आपका एथ है और एथ में बच्चों हमने कहा अगर इतनी की बात करें तो इतनी की बात करें अगर क्लोरीन आपका नहों तो क्या नाम निकलेगा एथ प्लस इल तो क्या रहेगा बच्चों एथिल तो क्या रहेगा आपका एथिल तो आपका नाम क्या पड़ा अगर यह लगाकर बात करेंगे साधार पध्धत में जैसे हमने लिख दिया आपका यहां पर अच्छो दिहां दीजे आप यहां पर लिखा CS3, CS2, CS2 और BR तो बच्चों यहां पर देख तीन कार्बन है की नहीं अगर तीन कार्बन है और तीन कार्बन आपने सीख रखाए प्रिवियस लेक्च्छर में पिछले क्लासों में भी सीखा आए तीन कार्बन का नाम होता है प्रोप और प्रोप से लगाएंगे इल तो मुस् और हिंदी में तो भी लिखना जरूरी है न बच्चो क्योंकि हम यूपी बोर्ड वाले हैं तो हिंदी न तो चलेगी नहीं एन प्रोपील ब्रोमाइड लेकिन हमारा बात मानिए आप सबसे ज्यादा प्रिफर्ड इंग्लिस को बच्चो कीजिए क्योंकि आगे आपको सब ची एकदम सिंपल यह तो हमारी एक्जाम में आने वाला ही नहीं है एकदम आने वाला नहीं है तो जैसे कि हम आपका कहें लेकिन वच्चो आने वाला नहीं इसका मतलब इसे हम पढ़ेंगे नहीं पढ़ना तो जरूरी है क्योंकि जब हम पढ़ेंगे कि आपका इंटर तो इसलिए आप इसे गौशे देखे मस्ती में मत लीजिएगा जैसे हमने लिखा आपका सीज्थ री सीयच और सीज्थ और यह आप ने लगा दें हमने क्लोरीन तो बच्चों अब इसको हम क्या कहते हैं कि इसकों क्या आई-इसो कहते हैं इसे हम क्या करेंगे अगर आपका Secondary कार्बन से हैलोजन पर माट जुड़ा हो तो हम इसे हम क्या करते हैं आपका आईसो कहते हैं तो आईसो रहा ना कितने कार्बन एक दो तीर तो आईसो प्रोपिल क्या निकला आईसो प्रोपिल और आईसो प्रोपिल समने लगा है क्लोरीन तो आईसो प्रोपिल क्लोराइड तो ये आपका साधार पद्दत में नामन क्लेचर रहा तो बहुत ही इजी है साधार पद्दत ही चुटकिया बजाएए और साधार पद्दत ही आप सीख के जाएए अब बात करते हैं आपका आयूपैक देखे इसे हम दो चीज़े पढ़ते हैं आयूपैक भी पढ़ सकते हैं और आपका क्या पढ़ सकते हैं आयूपैक भी पढ़ सकते हैं बोत वी केंड हिएपट एर यू कैन से आयू पाइक और जो पढ़िए लेकिन हाँ पढ़ दो सकतें आयू पीसी या या आयू पैक तो यह रिएए बात करें आयू पैक में इसका नामकर च्या होता है चोंग आपका हैलो एलकेन होता है तो ये देखे हैलो एलकेन है की नहीं और हैलो एलकेन ही तो सब्दों से जुड़कर बना हुआ है देखे हम सब्दों तोड़ते हैं संद विच्छेद करते हैं ये है है हैलो हैलो का मतलब क्या है ये अगर कभी भी इलक सद्ध से पहले कोई भी आपका सब्दायत तुछे तुरंत याद दिखे दिमाग में पूरलगन है क्या है आपका पूरलगन है तो ये हैलो क्या है आपका पूरलगन है बच्चो क्या है आपका पूरलगन है और ये बच्चो आपके ये पूरलगन है तो इलक आयान बच्चो और पूर लग में अगर आपका इलक जोड़ दिया तो इलक का नाम भी तब आपको हमने कुछ टाइम पहले बताया है इलक का नाम है आपका मूलसब्द क्या है बच्चो मूलसब्द है अनुलगना और एक होता बच्चो दुतियक अनुलगन वो आपके इस चैफ्टर में नहीं है तो हमें भी डिसकसन नहीं करेंगे जब आएगा तो डिसकसन करेंगे दुतियक अनुलगन का तो आप जानते रिए आगे भी आपका होता है क्या दुतियक अनुलगना अब दुतियक अनुलग न क्या होते बच्चों क्रियात्मक समू होते इसे आप याद रखिएगा अब देखिए आप इसके माध्यम से अगर कोई भी open chain compound है तो चुटकिया बजाएए और आयूपैक नेम लिख कर जाएए लेकिन इससे पहले हम ये चीजों की जानकारी होनी च क्या है मूलिय सद्ध क्या है और दुत्यक अनुलग न क्या है तो सबसे फहले बच्चे क्या होता है तो ऐसे समूव नभी हो सकते हैं और असमु जो आपकेล स्रिंखला में नहीं आते बच्चों उसे हम क्या कहते हैं पूर लग नहीं कहते हैं पूर लग देखे सबसे ही क्लिए पूर पूर मतलब पहले मूल सबसे जो पहले आ जाए मतलब मुझे स्रिंखला में आपका आये ही नहीं तुसे हम क्या कहेंगे पूर लग नहीं कहेंगे जै पूर लगन है अगर आप को आयू पीएसी नाम सीखना है बच्चो तो हम मिलते हैं आपके नेक्ट लेक्चर में ठीक है बच्चो तब तक ले गुडबाई जैहिंद अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक किये जेगा और आपको यदि इस्पेसाल कमेस्ट्री पढ़ने जब अजस्ट कमेस्ट्री तो अपने दोस्तों से बताईए टाप 10 क्लासेश के बारे में और जादर जादर सेयर कीजिए और इससे जुड़िये तब तक ले जैहिंद और जैभार